हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, ओ लेवल से जुड़ा हुआ एक इंपॉर्टेंट अपडेट आ चुका है। आप में से बहुत से बच्चे प्रैक्टिकल एग्जाम की डेट के बारे में जानना चाह रहे थे, प्रैक्टिकल का एडमिट कार्ड कब आ जाएगा इस बारे में जानना चाह रहे थे। तो फाइनली आज नाइलिट ने सरप्राइज़ दिया है और बहुत पहले इन्होंने अपना एडमिट कार्ड जारी कर दिया। आज है एक सितंबर और आज आप सभी के प्रैक्टिकल के एडमिट कार्ड जारी कर दिए गए नाइलिट की तरफ से। इसे आप डाउनलोड कर सकते हैं। इस बारे में हम बात करेंगे कहाँ से डाउनलोड करना है, कैसे डाउनलोड करना, प्लस एग्जाम का मोड क्या होगा। अभी तक प्रैक्टिकल एग्जाम ऑफलाइन हो रहे थे और सडनली इस बार बहुत बड़ा सरप्राइज नाइलिट की तरफ से दिया गया, जो कि आगे आपको इस वीडियो में हम बताने वाले हैं। तो एडमिट कार्ड डाउनलोड करने के लिए सिंपली आपको कहाँ पे जाना है, नाइलिट की ऑफिशियल वेबसाइट पे। यहाँ पे देखिए अभी भी इंपॉर्टेंट नोटिस सेक्शन में किसी भी तरह का कोई भी नोटिफिकेशन नहीं दिया गया है। अगर आप थोड़ा सा नीचे आएंगे तो यहाँ पे देखिए प्रैक्टिकल एडमिट कार्ड से रिलेटेड यहाँ पे इंफॉर्मेशन पब्लिश कर दी गई। ओ लेवल का जो एडमिट कार्ड है, जो कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, यहाँ पे जुलाई 2023 का ओ लेवल एडमिट कार्ड एक सितंबर मीन्स आज जारी कर दिया गया। A level, B level, C level के भी प्रैक्टिकल के एडमिट कार्ड जारी किए गए और आज ही जारी किए गए, मीन्स एक सितंबर को जारी किए गए। तो अगर आपका एग्जाम प्रैक्टिकल एग्जाम होने वाला है तो आप अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर लीजिए। एडमिट कार्ड डाउनलोड करने के दो तरीके हैं जिसके बारे में आगे हम बात करेंगे। सबसे पहला तरीका यह है कि आप अपना यहाँ पे अगर आपके पास यूज़र आईडी पासवर्ड है तो जस्ट आप यहाँ पे लॉगिन कर लीजिए और लॉगिन करके जहाँ से आप अपना थियरी एडमिट कार्ड डाउनलोड कर रहे थे प्रोफाइल में जाके वहीं से आपको एडमिट कार्ड डाउनलोड ऑप्शन को सेलेक्ट करना हो। जब आप एडमिट कार्ड डाउनलोड ऑप्शन पे जाएंगे तो वहाँ पे दो एडमिट कार्ड आपको दिखेंगे, एक तो थियरी का होगा, दूसरा प्रैक्टिकल के होगा। और प्रैक्टिकल के एडमिट कार्ड में आपके प्रैक्टिकल से रिलेटेड इंफॉर्मेशन दी गई होगी, किस डेट में आपका प्रैक्टिकल एग्जाम है, किस आ, आ, सेंटर पे होगा ये और किस शिफ्ट में होगा, इस तरह की जानकारी पूरी दी गई। तो पहला तरीका है, आप आपके पास अगर यूज़र आईडी पासवर्ड है तो आप इसके माध्यम से यहाँ से लॉगिन कर लीजिए, कैंडिडेट पे चले जाइएगा और इस जगह पे आप अपना यूज़र आईडी पासवर्ड डालिए, कैप्चा कोड डालिए और लॉगिन करके आप अपना एडमिट कार्ड निकाल सकते हैं। जब आप लॉगिन कर जाएंगे होम पेज पे ही डाउनलोड एडमिट कार्ड का लिंक मिल जाएगा। दूसरा तरीका यह है कि आप यहाँ पे जाइएगा, डाउनलोड एडमिट कार्ड ऑप्शन पे जाइए और यहाँ से आपको कोर्स सेलेक्ट कर लेना है, जो भी आपका कोर्स है A level, B level, C level, क्योंकि इन सभी के एडमिट कार्ड जारी किए गए हैं। तो आपको ओ लेवल सेलेक्ट करना है अगर आपका ओ लेवल का एडमिट कार्ड है। सिंपल जाइए, यहाँ पे दो ऑप्शंस आपको मिल जाएंगे, बाई एप्लीकेशन नंबर। तो मोस्टली बच्चों के पास एप्लीकेशन नंबर नहीं होता है क्योंकि ये फॉर्म अप्लाई करने के टाइम मीन्स रजिस्ट्रेशन के टाइम पे मिलता है। आप सभी के पास रजिस्ट्रेशन नंबर्स होंगे तो आप इसको सेलेक्ट कीजिएगा। बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पे एप्लीकेशन नंबर सेलेक्ट रहता है और कई बच्चे यहाँ पे एप्लीकेशन नंबर डाल देते हैं रजिस्ट्रेशन नंबर समझ के, तो वो गलत हो जाएगा। फिर आपको यहाँ पे अपना रजिस्ट्रेशन नंबर डालना है, इसको सेलेक्ट कीजिए, रजिस्ट्रेशन नंबर डालिएगा, डेट ऑफ बर्थ डालिए। डेट ऑफ बर्थ डालने का जो तरीका है वो आ, कुछ इस तरीके से है, जैसे 27 जैन है तो आपको 27 जैन लिखना है।
आप इसमें लोअर केस में भी मंथ के नेम लिख सकते हैं। और 2003 है तो आपको 2003 इसी तरह से डेट फॉर्मेट डालनी है, कोई दूसरा डेट फॉर्मेट डालते हैं तो ये एक्सेप्ट नहीं करेगा। और यहाँ पे इसका फॉर्मेट भी दिया गया D D M M Y Y, but यहाँ पे मंथ के थ्री कैरेक्टर लिए जाते हैं। अगर आपका मार्च है तो एम ए आर लिखना होगा, अप्रैल है तो ए पी आर लिखना है, अगर नवंबर है तो एन ओ वी लिखना है। इस तरह से मंथ का थ्री कैरेक्टर लिखना होगा और स्टार्टिंग में डेट और बीच में यहाँ पे माइनस साइन ऐसे लगाएंगे। ये आपको डेट ऑफ बर्थ का फॉर्मेट यूज करना है। नीचे कैप्चा कोड डालिए और अब आपके पास दो ऑप्शन आ जाएंगे, डाउनलोड एडमिट कार्ड थियरी और प्रैक्टिकल। तो अभी आपको प्रैक्टिकल का एडमिट कार्ड डाउनलोड करना है, उसको आप डाउनलोड करके सेव कर सकते हैं। तो इस बार नाइलेट ने बहुत ज़्यादा सरप्राइज़ कर दिया आप सभी को, जानकर शायद हैरानी होगी। हालांकि हमने कुछ टाइम पहले एक नोटिफिकेशन डाला था, उसमें इसकी आशंका भी जाहिर की थी, क्योंकि हमें कुछ इंटरनल सोर्सेज के माध्यम से जानकारी पहले भी दी गई थी। हालांकि उन्होंने उस टाइम पे कंफर्म नहीं किया था, सिक्योरिटी रीजन से उन्होंने नहीं बताया था। तो हमने कई सारे स्टूडेंट के एडमिट कार्ड डाउनलोड किए हैं, जिनमें से एक एडमिट कार्ड हम यहाँ पे रख रहे हैं आपके आ, समझने के लिए, जस्ट कि आपको समझ में आ जाए कि बेसिकली इसमें क्या इन्फॉर्मेशन दी गई है। तो ये हमारे पास एक एडमिट कार्ड है, यहाँ पे देखिए ये प्रैक्टिकल का एडमिट कार्ड हमने डाउनलोड किया है। यहाँ पे इनका जो प्रैक्टिकल एग्जाम है 18 सितंबर को है। रिपोर्टिंग टाइम यहाँ पे दिया गया है वन थर्टी, मीन्स एक बज के तीस मिनट पे इनको जाना है और इनका एग्ज़ाम स्टार्ट टाइम है दो बजे का। इनका प्रैक्टिकल मॉड्यूल वन है, इसी वजह से पी आर वन लिखा गया है, मीन्स IT tools का इनका प्रैक्टिकल है। और यहाँ पे लॉगिन आईडी दी गई है। इससे 100% कंफर्म हो गया है कि जो प्रैक्टिकल एग्ज़ाम होंगे वो इस बार ऑनलाइन होने वाले हैं। ऑनलाइन मोड में आपके प्रैक्टिकल एग्ज़ाम होंगे। पेपर का पैटर्न कैसा होगा या किस तरह से क्वेश्चन ये ऑनलाइन कराएंगे, इस बारे में हमारी पूरी टीम नाइलेट से कांटेक्ट करने की कोशिश कर रही। जो हमारे हायर रिसोर्सेज हैं उनके थ्रू हम कल कांटेक्ट करेंगे, क्योंकि इस टाइम पे उनसे बात नहीं हो पा रही। तो उनसे कुछ इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करके फिर अलग से हम आ, कोई वीडियो ज़रूर डालेंगे, इसके बारे में कुछ क्लेरिफिकेशन हम वहाँ से लेते हैं और फिर आपको हम बताएंगे वीडियोस के माध्यम से। तो अभी के लिए लेटेस्ट अपडेट यही है कि आपका एडमिट कार्ड आ चुका है जुलाई 2023 प्रैक्टिकल एग्जाम का, ओ लेवल का, और इस बार जो एग्ज़ाम का मोड है वो ऑनलाइन मोड में होगा। इसी वजह से यहाँ पे लॉगिन आईडी दी गई है। सिक्योरिटी रीजन से हमने इस स्टूडेंट का लॉगिन आईडी हाइड कर दिया है। तो आप भी अपना एडमिट कार्ड जल्दी से डाउनलोड कर लीजिए और तैयारी स्टार्ट कर दीजिए। आप में से बहुत से बच्चे हमारे प्रैक्टिकल बैच के साथ में पहले से इनरोल्ड हैं, अभी भी टाइम है, अगर आप जुड़ना चाहते हैं तो gyanxp मोबाइल ऐप पे चले जाइए और gyanxp मोबाइल ऐप से आप प्रैक्टिकल के कोर्सेज को ज्वाइन कर सकते हैं। gyanxp मोबाइल ऐप पे जाने के लिए आपको यहाँ पे जैसे आपने ऐप डाउनलोड करके रखा है तो यहीं पे आपको प्रैक्टिकल के अलग से बैचेस दिख जाएंगे। IT tools हो गया, पाइथन प्रोग्रामिंग हो गया, IoT हो गया या फिर वेब डिजाइनिंग, इन चारों बैचेस के प्रैक्टिकल कोर्सेज अवेलेबल हैं। जस्ट हंड्रेड रुपीज़ आपको पे करना है, पर सब्जेक्ट की प्रैक्टिकल क्लासेस आपको यहाँ पे मिल जाएंगी। ढेर सारा कंटेंट हमने यहाँ पे प्रोवाइड किया है, वीडियोस मिलेंगे, प्रैक्टिस सेट्स मिलेंगे, प्रीवियस ईयर के प्रैक्टिकल पेपर सोल्यूशंस होंगे।
प्लस वाइवा कैसे होता है, वाइवा के क्वेश्चंस क्या है, वो सारी चीज़ें हमने इस आ, इन प्रैक्टिकल कोर्सेज में प्रोवाइड करके रखा है। इस समय ट्वेंटी फोर रुपीज़ का डिस्काउंट भी चल रहा है। तो जैसा आप यहाँ पे देख पा रहे हैं प्राइस आ रहा है वन ट्वेंटी फोर। आप जस्ट इस कोर्स को ओपन कर लीजिए। यहाँ पे एक ऑप्शन आता है अवेलेबल ऑफर्स, इस पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए कोर्स जो है वो जस्ट हंड्रेड रुपीज़ का मिल जाएगा। बहुत मिनिमम प्राइस है but more than sufficient content दिया गया। अगर आप अपना प्रैक्टिकल एग्जाम की तैयारी विद इन अ वीक करना चाहते हैं, चार पाँच दिन में करना चाहते हैं, तो ये कोर्स मोर देन सफिशिएंट है। आप इसके माध्यम से अपना आ, पूरा एग्जाम क्वालिफाई कर सकते हैं स्टडी करके। देखिए कोर्स कंटेंट में क्या क्या मिलेगा आपको, प्रैक्टिकल मॉडल पेपर्स मिल जाएंगे, प्रीवियस ईयर के पेपर सॉल्यूशंस की PDF प्लस वीडियोस दोनों मिलेगा, और लाइव प्रैक्टिकल जो क्लासेस होती हैं उन सभी की PDF मिलेंगी, प्लस लाइव क्लासेस के वीडियोस भी रिकॉर्डेड फॉर्म में अवेलेबल हैं। अभी तक जितनी लाइव क्लासेस हो चुकी हैं उन सभी के वीडियोस भी आपको रिकॉर्डेड फॉर्म में मिल जाएंगे। प्लस वाइवा के क्वेश्चंस भी आपको यहाँ पे मिलेंगे PDF फॉर्म में। बहुत ही डिटेल में हमने पूरे कोर्स से रिलेटेड जो क्वेश्चंस बन सकते हैं उन सभी को रखा है इस वाइवा के प्रैक्टिस सेट में। तो आपका एक तरीके से कंप्लीट प्रैक्टिकल सोल्यूशन है। आप चाहें तो हमारे साथ जुड़ सकते हैं, जस्ट हंड्रेड रुपीज़ का प्राइस है। तो जल्दी से आप सब अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कीजिए और प्लीज़ आप हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आपका प्रैक्टिकल एग्ज़ाम किस डेट में है। ड्यूरेशन को लेके भी आपके मन में कहीं ना कहीं आशंकाएं चल रही होंगी। तो जो प्रैक्टिकल एग्ज़ाम है उसमें आपको एक घंटे का टाइम मिलेगा, एक घंटे का प्रैक्टिकल एग्ज़ाम होने वाला है। तो अभी से लग जाइए, क्योंकि कुछ बच्चे लापरवाही कर रहे थे, सोच रहे थे एग्ज़ाम टलने वाला है, तो जी नहीं, प्रैक्टिकल एग्ज़ाम का एडमिट कार्ड आज एक सितंबर को जारी कर दिया गया है और आप सब इसे डाउनलोड करके देख सकते हैं कि आपका एग्ज़ाम किस शिफ्ट में है, किस डेट में है और किस सेंटर पे है। कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा आपका एग्ज़ाम किस डेट में है। आप चाहें तो सेंटर के बारे में भी जानकारी हमें व्हाट्सएप के माध्यम से शेयर कर सकते हैं, ताकि अगर हमारी टीम सेंटर पे विजिट करती है तो हो सकता है आपसे वहाँ पे परिचय हो। तो बस इस छोटे से अपडेट वीडियो में इतना ही। Wish you all the best. आज से लग जाइए, हमारी पूरी टीम, हम सभी आप सभी के साथ हैं, बेस्ट से बेस्ट कंटेंट प्रोवाइड करेंगे और थियरी की तरह से इस बार प्रैक्टिकल को भी अच्छी तरह से क्वालिफाई करेंगे, अच्छे ग्रेड से क्वालिफाई करना है, एक अच्छा ग्रेड लेके आना है ओ लेवल में। Wish you all the best. Thank you, thank you for watching.